शाह को प्रधानमंत्री बनाने वाले kejriwal के बयान पर छिड़ा विवाद। बीजेपी ने kejriwal से पूछा कि जेल जाने के बावजूद भी क्यों नहीं दिया इस्तीफा। इस पर kejriwal ने कहा कि मेरे लिए मुख्यमंत्री का पद जरूरी नहीं। मैंने मुख्यमंत्री पद इसलिए नहीं छोड़ा क्योंकि एक फर्जी मामले में मुझे इस्तीफा देने के लिए मजबूर करने की साजिश रची गई। kejriwal के बयान पर शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा, हमने 75 साल के रिटायरमेंट का नहीं बनाया है कोई नियम। इस पर शाह का पुराना बयान हुआ वायरल। वीडियो में शाह ने कहा, 75 साल बाद पार्टी से नेता होंगे रिटायर। लोग बोले, शाह अपने बयान से मोदी के लिए पलटे।
देखिए, ये संकल्प पत्र से जुड़ा हुआ सवाल नहीं है। पार्टी के साथियों के साथ बैठकर निर्णय करेंगे। अभी जो फैसला हुआ है वो यही है अब तक कि इनको जिम्मेदारी पचहत्तर वर्ष के ऊपर के लोगों को नहीं।
नोटबंदी देश में अब तक का सबसे बड़ा स्कैम। देश में वैक्सीन के नाम पर लोगों की जिंदगी से बीजेपी कर रही खिलवाड़। राहुल के ये सभी बयान अभी तक हुए हैं सच। अब राहुल गांधी ने कहा, मुझसे स्टैम्प पेपर पर लिखवा लो, इस बार बीजेपी सरकार नहीं आ रही।
uttar pradesh में इंडिया गठबंधन का तूफान आ रहा है, आप लिख के ले लो। यहाँ पे बीजेपी की सबसे बड़ी, देश में सबसे बड़ी हार uttar pradesh में होने जा रही है।
राहुल गांधी ने लेटर जारी कर मोदी के साथ डिबेट करने का निमंत्रण किया स्वीकार। कांग्रेस नेताओं ने पूछा कि क्या मोदी बिना टेलीप्रॉम्प्टर के देश के मुद्दों पर राहुल के साथ कर पाएंगे चर्चा। मोदी के साथ डिबेट करने वाले राहुल के बयान पर भक्त मंडली ने सोशल मीडिया पर पूछा, who is Rahul Gandhi? इस पर लोगों ने कहा, राहुल गांधी वो हैं जिन्हें लोगों ने एक महीने में यूट्यूब पर रिकॉर्ड 300 मिलियन बार देखा। यह आंकड़ा मोदी की व्यूअरशिप से दोगुना है। uttar pradesh के दो बड़े क्षत्रिय नेता राजा भैया और धनंजय सिंह जल्द दिखेंगे बीजेपी के मंच पर। पूर्वांचल को साधने के लिए बीजेपी ने चली नई चाल। राजपूत समाज की नाराजगी को दूर करने के लिए बीजेपी इन नेताओं को ला रही साथ। लखनऊ में आज akhilesh और राहुल गांधी की दिखेगी विशाल रैली। सपा प्रत्याशी रविदास मेहरोत्रा के लिए लोगों से वोट की करेंगे अपील। बीजेपी के rajnath singh के साथ रविदास मेहरोत्रा का है कड़ा मुकाबला। जेल से बाहर आने के बाद kejriwal ने पार्टी के सभी विधायकों के साथ की मीटिंग। मीटिंग में दिल्ली की सातों सीटों को अपने पाले में करने की बनाई गई रणनीति। दिल्ली के साथ पंजाब और देश के बाकी राज्यों से भी बीजेपी के सफाये के लिए आम आदमी पार्टी ने तैयार किया रोड मैप। विधायकों के साथ मीटिंग से पहले kejriwal ने बीजेपी और मोदी के 400 पार वाले नारे पर दिया करारा जवाब। kejriwal ने कहा, बीजेपी को 400 सीटें इसलिए चाहिए क्योंकि वो रूस की तरह भारत से भी चुनावों का अंत करना चाहती है। वहीं आपको बता दें, शाम 5 बजे वेस्ट दिल्ली के मटियाला में अरविंद kejriwal रोड शो करेंगे।
ये बीजेपी वाले कह रहे हैं हमें 400 सीट चाहिए। एक बड़ा काम तो इन्हें ये करना है, जैसे रशिया के अंदर चुनाव ही नहीं होते, पुतिन ने वहां पे संविधान बदला, पुतिन ही पुतिन चलता है। यहाँ भी ये संविधान बदलेंगे कि अब चुनाव नहीं होंगे इस देश के अंदर और बस मोदी जी जब तक रहेंगे तब तक प्रधानमंत्री रहेंगे।
बिहार में मोदी की रैली को लेकर लालू यादव का जोरदार हमला। लालू ने कहा, बिहारी बुड़बक नहीं, तीन चरण में बिहार ने पीएम को सड़क पर ला दिया, ये बिहार है बिहार। लालू बोले, बिहार के लोग अच्छे से जानते हैं, बिहार से 40 में से उनतालीस सांसद लेकर बिहार की जगह सब कुछ गुजरात को दिया। पांच साल बाद चुनाव में केवल बिहार घूमने आते हैं।